नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSSSC junior assistant को लेकर के कि उसके जो है उसमें pet के लिए जो आपने एग्ज़ाम दिया था कितने नंबर पर कट ऑफ लग सकती है, यानी कि कितने मार्क्स आपको pet में चाहिए होंगे जो आप junior assistant का एग्ज़ाम दे सकते हो। आप सभी को पता है कि junior assistant के अभी फॉर्म निकले हुए हैं, तो आप फिल ज़रूर कर दीजिएगा। आपके चाहे कितने भी मार्क्स हो आप अभी फॉर्म फिल कर दीजिएगा, उसके बाद आपकी कट ऑफ लगेगी और उसके बाद मेंस का एग्जाम होगा। ठीक है दोस्तों, वैकेंसीज लगभग बारह सौ बासठ के आसपास वैकेंसीज हैं और इतनी वैकेंसीज हैं तो उसके लिए आपको तैयारी तो करनी पड़ेगी अच्छे से, क्योंकि वैकेंसीज कम हैं। ठीक है दोस्तों, अगर इसके अलावा आप S S C, C H S L, S S C M T S, C G L की या किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं और आप मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं तो देखिए <clears throat> हमारा जो कूपन कोड है टेस्ट बुक का आप ले सकते हैं और इसमें आप भर दीजिएगा OZH2M8। ठीक है, लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो OZH2M8 अगर आप ये कोड यूज़ करेंगे तो आपको लगभग लगभग 55% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अभी जो है आप भर सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो बिल्कुल आप इस कूपन कोड को यूज़ कर लीजिएगा और टेस्ट ज़रूर खरीद लीजिएगा, क्योंकि बिना टेस्ट के आपकी तैयारी अच्छी तरीके से नहीं हो सकती, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। ठीक है दोस्तों, लिंक आपको टेस्ट बुक का मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप डिस्क्रिप्शन को, टेस्ट बुक को डाउनलोड करके ये कूपन कोड यूज़ करके आप फ़ायदा ले सकते हैं। अब देखिए, चलिए बात करते हैं junior assistant की कट ऑफ के बारे में। तो junior assistant में देखिए 1200 पद हैं और लेखपाल में आपके कितने थे, 8000 पद थे। तो इतनी वैकेंसीज बहुत ही कम है, जबकि आप सभी को पता है कि 8000 वैकेंसीज पर यूआर की जो कट ऑफ थी और ओबीसी ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ थी वो 62 कट ऑफ थी। ठीक है दोस्तों, लगभग लगभग इतनी कट ऑफ थी और जो पीएच कैटेगरी है उनकी कट ऑफ 51 थी। तो इस बार इतने कम पद हैं, यहाँ पर बासठ है, तो इसका मतलब ये तो रहेगी रहेगी नहीं। ठीक है, इससे ज़्यादा ज़्यादा कट ऑफ जाएगी, क्योंकि अगर इससे आधे भी होते तब भी हम थोड़ा बहुत इंक्रीज कर लेते कि कहीं ना कहीं जो है थोड़ा बहुत ही बढ़ेगा, लेकिन काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आएगा अब, क्योंकि इतनी कम वैकेंसीज हैं। अगर देखिए मान लीजिए आपके जर्नल जर्नल कैटेगरी आपकी है, आपकी ओबीसी कैटेगरी है और आपकी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है, अगर आपकी ये तीन कैटेगरी हैं और आपके पिछहत्तर मार्क्स बन रहे हैं, मैंने परसेंटाइल की बात नहीं कर रहा हूँ, मार्क्स की बात कर रहा हूँ, तो आपके कहीं ना कहीं थोड़े बहुत चांस बन सकते हैं, आप बॉर्डर लाइन पर जा सकते हैं अगर इतने इतने मार्क्स आपके बन रहे हैं pet के अंदर 2021 वाले में। ठीक है, जो पहले आया था उसमें, इसमें नहीं, इसमें इस जो अभी आपने pet दिया था दो तीन महीने पहले, उस pet की pet से ये फॉर्म नहीं भरा जाएगा, पिछले वाले pet से ये फॉर्म भरा जाएगा। अगर उस पिछले वाले में आपके लगभग लगभग U R O B C E W S category में इतने नंबर आ रहे हैं तो भी जा कर के आपका चांस बनेगा। ठीक है दोस्तों, ये भी चांस बनेगा, हो सकता है इससे एक आध नंबर कम या ज़्यादा हो जाए।
अगर आपकी एससी और एसटी कैटेगरी है तो एससी में आपके लगभग बहत्तर और एसटी में आपके लगभग सत्तर नंबर अगर बन रहे हैं तो आपके चांसेस रहेंगे। ठीक है दोस्तों, और अगर आपकी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी है, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में तीनों कैटेगरी आएंगी, उसमें अगर आपके बासठ से लगा करके पैंसठ नंबर बन रहे हैं, पीडब्ल्यू कैटेगरी में अगर बासठ से पैंसठ नंबर बन रहे हैं तो अब जा करके आपके कहीं ना कहीं चांस बनेंगे, क्योंकि वैकेंसीज काफ़ी कम है, वहाँ वैकेंसी ज़्यादा थी। और इसमें जो आपका फर्स्ट पेपर आएगा हो सकता है उसमें आपकी जो सभी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी है उनकी एक ही कट ऑफ आए, हो सकता है अलग भी आ जाए। ठीक है दोस्तों, लेकिन इतने अगर मार्क्स बन रहे हैं तब भी आप बॉर्डर लाइन पर हो। ठीक है, इससे एक दो नंबर ज़्यादा भी हो सकती है, कम भी रह सकती है, लेकिन इससे कम ज़्यादा कम रहने की उम्मीद नहीं है। ठीक है, ये हो सकता है बासठ की बजाय साठ हो जाए, पैंसठ की बजाय सड़सठ हो जाए, इतना ही जो है डिफरेंस हो सकता है। तो दोस्तों जो अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं, बासठ से पैंसठ तक का एवरेज आ रहा है, तो इस फॉर्म को आप मान सकते हैं कि तैयारी में हम लग जाएं। ठीक है, क्योंकि इसमें सिलेबस जो है आपका वो हिंदी, मैथ और इस तरीके से रीजनिंग शायद नहीं होती इसमें, तो जो भी आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं इसका सिलेबस, उसके सिलेबस के हिसाब से आप तैयारी में लग जाइएगा अगर इतने मार्क्स बन रहे हैं। अगर हाँ आपके पचास नंबर हैं, पचपन नंबर हैं, तो फिर आप इसकी तैयारी में मत कीजिएगा। हाँ, फॉर्म अगर आप भरना चाहें भर दीजिएगा, लेकिन मैं नहीं मानता कि आपका जो है ना इसमें नंबर आ जाएगा पचास पचपन पे। ठीक है दोस्तों, तो कोई फ़ायदा ही नहीं है पहले ही उम्मीद रखने का, इसलिए अगर इतने इतने मार्क्स इन लोगों के बन रहे हैं वो थोड़ा उम्मीद रख सकते हैं और तैयारी में लग सकते हैं। तो चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।